नमस्कारम सद्कुरू आपने कहा है कि अगर कोई सच में इच्छुक है तो आप उनके तर्क से परे उनके लिए उप्लब्द है तो अगर इस कमरे में कोई वास्तव में इच्छुक है तो क्या आप उनके मन को पढ़ सकते हैं? या कहें कि मैं शिमला में हूँ और आपके बारे में सोच रहा हूँ और सच में इच्छुक हूँ हाँ, क्रिपया मुझे दिक्षा दे या मुझे दिशा दिखाए क्या आप इसके बारे में जान लेंगे? तो क्या मैं आपका मन पढ़ सकता हूँ? मैं लोगों के दिमाग को पढ़ने में अपना समाई खराब नहीं करता क्योंकि ये मैं खुद का दिमाग भी नहीं पढ़ता क्योंकि ये कूड़े दान जैसा है क्योंकि आपके दिमाग में क्या है? आपके दिमाग में जो भी है, क्या आप इसे चुन सकते हैं? आपके बच्पन से ही, जो कुछ भी आपने देखा, जो आप देखते हैं, सुनते हैं, सूंखते हैं, चकते हैं, सब कुछ आपके दिमाग में है, है न? आपका दिमाग समाज का कूड़ेदान है आपके पास कोई चोईस नहीं है अगर ये व्यक्ति बोलता है तो मैं ले लूँगा अगर ये व्यक्ति बोलता है तो मैं इसे नहीं लूँगा क्या आपके पास ऐसी चोईस है अगर मैं आपको गाली दूँ तो आप इसे ज्यादा याद रखेंगे बजाए कि अगर मैं आपको अच्छी बाते कहूँ, हाया ना, हेलो, तो ये एक कुड़ेदान है, जो हर चीज लेता है आप ये चुन सकते हैं कि क्या उपयोग करना है और क्या नहीं करना अगर आप प्रतिक्रिया की स्थिती में नहीं है, तो आपके पास वो चॉइस है आपके सामने जो कुछ भी आया है, वो सब आपके दिमाग में है, दुनिया में जूट फैलाने वाले लोग शुद्ध मन की बात करते हैं, कचरा कैसे शुद्ध हो सकता है अगर आप आदा दिमाग हटा दो, तो शुद्ध मन, वरना आपने जो कुछ भी इकठा किया है, सब वहाँ है, क्या उप्योग करना है और क्या उप्योग नहीं करना है, यह आपकी पसंद है यही आपको एक दूसरे से अलग बनाता है, एक व्यक्ति सही चीज़ों को चुनता है, दूसरा व्यक्ति बेढंगे तोर से कुछ भी चुनता है, तो उसी हिसाब से आपके व्यक्तित्व की पहचान होती है लेकिन क्या आपके पास वाकई यह चॉइस है कि आपके दिमाग में क्या होगा, दुनिया की सारी गंदगी दिमाग में है, है ना आपके दिमाग में क्या रहे, इसका आपके पास कोई चुनाव नहीं है अगर आप सोचते हैं, मुझे ये नहीं रखना चाहिए, बस वही रहेगा अभी एक प्रयोग के तौर पर आप सभी बस अपनी आखें बंद कर लें 10 सेकंड के लिए आपको बंदर के बारे में नहीं सोचना है, ठीक है? 10 सेकंड के लिए कोई बंदर नहीं सिर्फ बंदर, है न? इसलिए मैं कहा रहा हूँ कि आपके पास कोई चुनाव नहीं है जो कुछ भी अच्छा, बुरा और बक्वास है आपके रास्ते में आने वाली सब चीजें आपके दिमाग में है आप चुन नहीं सकते, आप नहीं चुन सकते कि क्या पकड़ना है आप बस ये चुन सकते हैं कि क्या उप्योग करना है वो चुनाव भी बहुत से लोग खोड़ चुके हैं तो आपके मन को पढ़ने की बात ना करें मैं वो सारी गंदगी पर से नहीं चलना चाहता हलो, मैं अपने दिमाग को भी नहीं पढ़ता आपके बारे में तो भूल जाएं लेकिन मूल प्रश्न कुछ और ही है ये सिर्फ मैंने साइड में कुछ और भी बात कर ली मुझे आपको ये बताना चाहिए मैंने दुनिया में ऐसे ज्यादा लोगों को दीक्षित किया है जिनसे मैं कभी नहीं मिला उनके तुलना में जिनसे मैं मिला हूँ मैं कुछ लाख लोगों से मिला हूँ लेकिन मैंने इससे कई गुना ज्यादा लोगों को दीक्षा दी है जिन से मैं कभी नहीं मिला हूँ उन्होंने मुझे कभी नहीं देखा, वो मेरे बारे में कुछ नहीं जानते बस अगर वो पूरी इच्छा के क्षण में थे, तो हम मौका नहीं चुके तो पूरी इच्छा का मतलब ये है, कि आप सचेत हैं और आपकी अपनी कोई इच्छा नहीं है, आप बस यहाँ हैं अगर आप ऐसे, शिमला में भी ऐसे हैं, फर्क नहीं पड़ता आप शिमला में है या उत्तरी ध्रोव में, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि चेतना में कोई दूरी नहीं होती आप एक ही कमरे में होने की बात कर रहे हैं ये सिर्फ शरीर की समस्या है आपका शरीर वहाँ है, मेरा शरीर यहाँ है ये बहुत साफ है ये मेरा शरीर है, वो आपका शरीर है ये मेरा मन है, वो आपका मन है स्पष्ट है यहाँ और वहाँ इन में मेल हो सकता है हम थोड़ा सहमत हो सकते हैं लेकिन यह मेरा मन है वो आपका मन है कभी आपको कोई दूसरा व्यक्ति नहीं मिला जिसका मन बिलकुल आपके जैसा हो क्या आपको मिला? यह आपने सोचा था जब आप प्यार में थे लेकिन जैसे ही आपके शादी हुई, आपको हैसास हुआ, कि उनका अपना मन है अलो, नहीं, आप यूवा लड़की हैं, आपको पता नहीं, शायद ऐसा हो जाए तो ये मेरा मन है, ये मेरा शरीर है, वो आपका शरीर है, वो आपका मन है अभी ये चीजें कम से कम अभी के लिए साफ रूप से अलग हैं लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप ये समझें कि मेरा जीवन और आपका जीवन जैसी कोई चीज नहीं है आपके पास उसी चीज का थोड़ा हिस्सा है मेरे पास भी थोड़ा हिस्सा उसी चीज का है ये ऐसा है, शिमला में, आप शिमला में पले बढ़े हैं? शिमला में, क्या आपने स्कूल में साबुन के बुलबुले उड़ाएं? ये ऐसा ही कुछ? आपने किया, मान लीजे, कि आप और मैं, आज हमारी साबुन के बुलबुले की प्रतियों गिता है, आप और मैं साबुन के बुलबुले उड़ाने जा रहे हैं, मेरा बुलबुला इतना बड़ा है, आपका इतना है, तो मैं कहता हूँ, देखो इसे देखो, ये बड़ा बु बुलबुला है, वो आपका बुलबुला है, ऐसे ही, अभी, ये मेरा शरीर है, वो आपका शरीर है, जिस ख्षान, ये तूट जाता है, मेरा जीवन और आपका जीवन जैसी कोई चीज नहीं है, ये एक जीवन है, तो क्या आप इसका अनुभव करेंगे, या वस उस भकवास पर विश्वास कर लेंगे, जो मैं बोल रहा हूँ, सवाल बस इतना ही है, अगर आप इसका अनुभव करते हैं, उसके बाद, मुझे आपको ये कहने की जरूरत नहीं, जो आपके बगल में बैठा है, उसके साथ अच्छा व्यभार करें, उसे लूटे नहीं, मारे नहीं, ऐसा ना करें, वैसा ना करें, क्या आपको इसकी जरूरत होगी, क्या आपसे किसी ने कहा, ये छोटी उंगली, एक असाहाय छोटी उंगली है, इसे मत काटो, मत घिसो, मत मारो, क्या किसी ने आपको बताया, आप इसके देखभाल क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आप इसे अपन पुरुष या महिला या एक व्यक्ति के रूप में नहीं, सिर्फ जीवन के रूप में, हम हमेशा इंतजार कर रहे हैं, आपको थोड़ी Inner Engineering करनी चाहिए, Inner Engineering एक कारेक्रम है, हम एक काम कर सकते हैं, अगर जब आप समर्पित हों, क्योंकि हम उसे उन लोगों को नहीं देना चा में इसे डप किया गया है, अपने मन को खोलने के लिए आप साथ सरल कदम उठाते हैं, फिर एक सरल अभ्यास है, जिसे ज्यादा प्रत्यक्ष रूप से करना पड़ता है, जिसे शामभवी महामुद्रा कहा जाता है, यह आपके साथ ऐसा करती है, कि अगर आप यहाँ बैठते हैं, तो आपका शरीर यहाँ है, आपका मन वहाँ है, और आप जो हैं, वो इन चीजों से थोड़ा दूर है, क्या यह सच है कि आपने इस शरीर को समय के साथ इकठा किया है, अलो, आपने इसे इकठा किया, क्या यह भी सच है कि आपने अपनी दिमागी चीजों को भी इकठा किया है, जो आप इकठा करते हैं, वो आपका हो सकता है, कभी आप नहीं हो सकते, है ना, अचानक अगर मैं इस बर्तन को उठाता हूँ और कहता हूँ ये मेरा बर्तन है तो आप सोचेंगे सद्गुरु को कुछ समस्या है लेकिन हर कोई कहता है कि वो बुद्धिमान हैं हम थोड़ा और सुनते हैं कुछ समय बाद मैं कहूंगा ये मैं हूँ फिर आप कहेंगे चलो चलते हैं जिस खशन मैं कहता हूँ ये मैं हूँ आप जानते हैं कि ये गड़बर मामला है लेकिन ये आपके साथ रोज हो रहा है आपकी थाली में खाना सामने आता है आप कहते हैं ये मेरा खाना है आप इसे खाते हैं, और फिर आप कहते हैं, ये मैं हूँ, ये गड़बर मामला है, है ना? हलो? हलो? गड़बर है ये नहीं? जिस ख्षान आप उस पर यकीन कर लेते हैं, जो आप नहीं हैं, तो आप पागलपन की हद पर हैं. अभी आपको एक ही आराम है कि सब ऐसे ही है पागल खाने में ऐसे ही होता है पागल खाने में सिर्फ एक डॉक्टर ही पागल होता है आप जानते हैं, बाखी सब सामान यही है हाँ? मैं कह रहाँ मान लीजिये आप आप इन दो उंगलियों को लेते हैं और अपनी आखों की पुतलियों में घुसाने लगते हैं, तो हमें लगेगा कि कोई बीमारी है, है ना? हलो? हाया ना? अगर आप खुद को चोड़ पहुँचाने लगते हैं, हर रोज आप अपने ये दिमाग की धार से खुद पर वार कर रहे हैं, ये बीमारी है या नहीं? बस इतना ही, अगर आप अपने आपको कोई तकलीव दे रहे हैं, तो यही गड़वड है, लेकिन हर कोई ऐसा ही है, यही एक फाइदा है, ये इसे ढख लेता है, हर किसी का ऐसा होना, किसी का अपको की बार्द है, झाल